आज से करीब छः महीने पहले एक ईमेल आया था। ईमेल में लिखा था, सर मैं एक हाउस वाइफ हूँ, मेरे दो बच्चे हैं और मैं कंप्यूटर सीखना चाहती हूँ क्योंकि मैं ऑनलाइन कई तरह के विकल्प हैं, अगर मुझे कंप्यूटर आता तो मैं कई चीज़ें कर सकती थी। ऑनलाइन कई तरह के अर्निंग प्लेटफॉर्म्स हैं, लेकिन मुझे कंप्यूटर नहीं आता। तो उन्होंने लिखा था कि मेरे गांव में जो कंप्यूटर इंस्टीट्यूट है वो बहुत दूर है, करीब पाँच किलोमीटर दूर है, और वहाँ रोज़ जाना आना और बच्चों को घर पे छोड़ करके और पूरे छः महीने तक इस Computer Course को करना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। तो उन्होंने एक रिक्वेस्ट की कि सर अगर आप ऐसा कोई Computer Course बनाएं जिसमें कि प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाए, एक एक चीज़ को समझाया जाए और साथ ही साथ Computer Course कंप्लीट करने पर प्रॉपर ISO सर्टिफाइड सर्टिफिकेट भी मिले ताकि वो काम भी आए। ऐसा कुछ अगर आप कर पाएँ तो मेरे जैसी हाउसवाइफ और कई और भी लोगों को इससे सहायता मिलेगी। तो गाइज, मैंने जब इस बारे में सुना तो मैंने सबसे पहले तो यूट्यूब पे थोड़ा रिसर्च किया कि इस तरह का कोई कोर्स है या कुछ वीडियोस हैं। मेरे को कई वीडियोस मिली, लेकिन एक प्रॉपर कोर्स मेरे को कहीं नहीं मिला। तो उस दिन मैंने ये डिसाइड किया कि कुछ ऐसा करना ज़रूर है, एक Computer Course लेके आना है जिसमें कि सर्टिफिकेट भी मिले प्रॉपर। लेकिन चैलेंजेस भी थे, जैसे क्या कंटेंट होगा, किस तरह से वीडियोस रिकॉर्ड होंगी, किस तरह से एडिट होंगी, उसके बाद सर्टिफिकेशन के लिए क्या प्रोसीजर है। सर्टिफिकेट कोई भी ऐसे तो नहीं दे सकता है, एक प्रॉपर प्रोसीजर है, उसको कैसे फॉलो किया जाए ताकि सर्टिफिकेट भी हम स्टूडेंट्स को दे सके सक्सेसफुल कंप्लीशन पे। तो फाइनली मैं आज बहुत खुश हूं कि मैंने एक Computer Course आपके लिए आज ऑफिशियली मैं लॉन्च कर रहा हूं। हालांकि मैंने वेबसाइट पे पहले ही डाल दिया था, लेकिन आज मैं ऑफिशियली लॉन्च कर रहा हूं। मेरी टीम ने, मैंने बहुत मेहनत की है, पिछले छः महीने से हम इस प्रोजेक्ट पे लगे हुए थे और सक्सेसफुली इसको कंप्लीट किया। तो मैं आज इस वीडियो को इसीलिए बना रहा हूं ताकि मैं बता पाऊं कि ये Computer Course कहां पर अवेलेबल है और इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैं अपनी वेबसाइट ओपन करता हूं। आप जाएंगे सबसे पहले वेबसाइट पे www.spokenenglish.guru। आप देख रहे हैं Computer Course, इस पे आप क्लिक करेंगे। Computer Course पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको दिखता है कोर्स का क्या कंटेंट है। कंप्यूटर बेसिक्स, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में क्या-क्या है, Microsoft Excel basic knowledge, basic formula and data entry. तो एक्सेल को भी काफ़ी एडवांस लेवल पे समझाया गया है इस कोर्स में। इस कोर्स का जो सर्टिफिकेट आपको मिलेगा, ये देखिए सर्टिफिकेट कुछ इस तरह से दिख रहा है, जहां पर एक स्टूडेंट का नाम ये है, has successfully completed six months basic to advance computer course on date, जिस भी डेट पे कंप्लीट होगा। रोल नंबर यहाँ पर दिया जाएगा। जब भी आप ज्वाइन करते हैं तो एक पर्टिकुलर रोल नंबर आपको असाइन कर दिया जाता है।
एफ ए क्यूज़ में कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं। इस कोर्स में कुल कितनी वीडियोस हैं, तो 102 वीडियोस हैं। हो सकता है और भी वीडियोस को हम धीरे-धीरे बढ़ाएंगे जैसा जैसे हमें लगता है कि कुछ और चीज़ें भी बच्चों को सिखानी है। इस कोर्स की वैधता कितने समय की है, यानी वैलिडिटी कितने समय की है, 6 मंथ्स की है। क्या कोर्स ज्वाइन करने के बाद कोई आईडी पासवर्ड दिया जाता है? आपको एक आईडी दिया जाता है, पासवर्ड दिया जाता है और साथ ही साथ आपका एक रोल नंबर असाइन किया जाता है। यदि कोर्स ज्वाइन करने के बाद किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से आईडी और पासवर्ड ईमेल पर प्राप्त ना हो तो क्या करें? आप निश्चिंत रहें। यूं तो हमारी कस्टमर सर्विस पॉलिसी के अनुसार हमारा प्रयास रहता है कि हम आपको ज्वाइन करने के बाद जल्द से जल्द पहले खुद ही संपर्क करें ताकि आपको किसी भी प्रकार की असुविधा ना हो। अगर बाई चांस आपके पास आईडी पासवर्ड रोल नंबर नहीं मिलता है, आपको आईडी पासवर्ड नहीं मिल पाता है, आप लॉगिन नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे में आप we make bloggers at Gmail dot com हमारे ऑफिशियल ईमेल आईडी पे मेल करके हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। विद इन 24 आवर्स हम आपको आईडी पासवर्ड दे देते हैं। क्या इस कोर्स में सर्टिफिकेट मिलेगा? हाँ, आपको 9001 2015 ISO certification proper computer certificate मिलेगा। क्या इस कोर्स को करने के लिए कंप्यूटर होना ज़रूरी है? देखिए, Computer Course करना तो ऑब्वियसली बात है, कंप्यूटर तो होना चाहिए, तभी तो Computer Course की प्रैक्टिस करेंगे आप। लेकिन हाँ, उसके कॉन्सेप्ट को कि किस तरह से वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट किस तरह से इनमें काम किया जाता है, ये आप मोबाइल पे सीख सकते हैं वीडियोस देखकर। लेकिन कंप्यूटर होगा तो और बेहतर होगा, क्योंकि कंप्यूटर पे आपको प्रैक्टिस करनी है। कोर्स का प्राइस आप देख सकते हैं, इस समय ऑफर पे क्रिसमस ऑफर चल रहा है, 999 प्राइस फिलहाल इसका रखा हुआ है। अगर आप ज्वाइन करना चाहेंगे तो ज्वाइन यहाँ से करेंगे आप, ज्वाइन नाउ। ये मैं प्रोसीजर आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कई बार आपको कंफ्यूजन होता है कि किस तरह से ज्वाइन करना है। यहाँ पर आप अपना फुल नेम, अपना ईमेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर ये डाल देंगे और उसके बाद पे एंड रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। ये आपके सामने बार कोड आ गया। जिस भी मीडियम से आप पेमेंट करना चाहे आप कर सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ यूपीआई आईडी, या फिर मैं गूगल पे से ये देखिए क्लिक करता हूँ गूगल पे, यहाँ पर यूपीआई आईडी मैं अपनी डाल देता हूँ और अब मैं वेरीफाई एंड पे पे क्लिक कर देता हूँ। अब मेरे फ़ोन पे एक वेरिफिकेशन कोड आ गया है। इस कोड को मैं गूगल पे पे जाता हूँ और इसे वेरीफाई कर देता हूँ और ये मैंने पेमेंट कर दी। फिर आपके पास ये देखिए आप पेमेंट सक्सेसफुल का मैसेज आ जाता है। साथ ही साथ आपको एक ईमेल आईडी, जो आपका ईमेल आईडी है ऑलरेडी, और पासवर्ड आपको एक दे दिया जाता है और click here to log in, यहाँ पर आपको क्लिक करके लॉग इन करना है और वीडियोस को देखना है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ इन नए टैब में। यहाँ पर आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है। पासवर्ड ऑलरेडी आपको दिया जा चुका है। इस पर आप क्लिक करेंगे और साइन इन कर लेंगे। साइन इन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर 10 लेसन्स आपको फिलहाल दिख रहे हैं और किसी भी लेसन को देखने के लिए व्यू लेसन पे आप क्लिक करेंगे और उससे रिलेटेड वीडियोस एक के बाद एक आपके सामने आएंगी। इसी तरह से आप लेसन टू पे क्लिक करेंगे, आपके सामने ये देखिए वीडियोस आ रही हैं। तो ये सभी एक एक करके वीडियोस आप देखेंगे। तो एक सीक्वेंस में इस कोर्स को आपको कंप्लीट करना है। कोर्स कंप्लीट करने के बाद आपका एक सर्टिफिकेशन टेस्ट होगा। सर्टिफिकेशन टेस्ट बहुत टफ नहीं होगा, लेकिन कम से कम इस लेवल का तो होगा कि उससे ये पता लगे कि आपने वाकई में कोर्स के माध्यम से चीज़ों को सीखा है। और सर्टिफिकेशन टेस्ट क्लियर करने के बाद आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। फिलहाल आज के लिए यहीं तक। मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करिएगा ताकि गांव-गांव के बच्चों तक ये बात पहुंचे कि Computer Course वो प्रॉपरली ऑनलाइन कर सकते हैं सर्टिफिकेशन के साथ में। Thank you so much for watching this video guys. Take care, goodbye.